लास्ट लेक्चर में हमने किया था इनर प्रोडेक्ट स्पेस उस इनर प्रोडेक्ट स्पेस क्या होता है और एक एक्जामपल हमने लेक्जामपल लेकी चले थे उसको हमने इनर प्रोडेक्ट स्पेस प्रूव किया था आज हम कर रहें नेक्स टोपिक नॉम ओफे वेक्टर क् कि दिफिनिशन है लेट लेट बी बी एन इनर प्रोडेक्ट श्पेस वी हमारे क्या है इनर प्रोडेक्ट स्पेस पूर एनी स्मॉल वी है जो वेक्टर स्पेस से है दा नोम का मतलब होता है लेंथ कैसे define करते है, norm of v is defined as, यह inner product is square root, इस तरीक के से इसको define करते है, and is denoted by norm, norm का symbol होता है, यह norm का symbol होता है, यह norm of v यह तो इसको क्या से लिखेंगे, norm of v, that is, norm v को इस तरीक के से भी denote करते है, since, inner product of v, v is real and greater than equal to zero, therefore, norm of vector v belongs to vector space is always a non-negative, क्या होगा, real number, if our norm, norm v हमारी बन के equal है, तो इसका मतलब उसको हम क्या बोलते है, unit, unit vector, एक example करते हैं, example है, find the norm of the vector, u is equal to 2, minus 3, 6, and normalize this vector, इस vector हमें norm निकालनी है, और इस vector को हमनी क्या करना है, नोर्म मिला, इस कैसे करेंगे, u हमें क्या given है, 2, minus 3, 6, अब हमें क्या निकालनी है, इसकी norm, और norm को हम कैसे denote करते हैं, ऐसे, norm, तो हमने कहीं norm of u, इसका scale लेके चल रहे हैं, norm of u square को हम कैसे लिख सकते हैं, u, u, और हम कैसे निकालते हैं norm, जो भी इसमें vector given है, इनके scale का sum, first vector है, first scale, plus second scale, plus third scale, इनका sum कितना गया, 49, तो norm of u square किसके equal आ गया, 49, norm of u square ही तरह की क्या हो जाएगा, अंडरूट, 49 का अंडरूट क्या होता है, 7, और यह हमें क्या निकालनी थी, norm, तो norm हमारी क्या आगी, यूगी norm, 7, अब हमें क्या निकालना है, नॉर्मिलाइज, इस vector को हमने क्या करना, नॉर्मिलाइज, तो नॉर्मिलाइज vector निकालनी का formula क्या होता है, you vector upon उसकी norm तो vector हमारे क्या है 2 minus 3 6 तो इसकी norm क्या दी ए 7 तो क्या हो गया 2 by 7 second की क्या हो गया normalize vector –3 upon 7 और next क्या हो गया 6 upon 7 तो मैं क्या निकालना था नॉम निकालने थे norm हमारी क्या आ गई 7 और मैं क्या निकालना था इस vector को नोर्मिलाइज करना नोर्मलाइज हमारा वेक्टर क्या आ गया 2 by 7,3 by 7,6 by 7 क्यों हम करते हैं To prove that norm of AU is equal to mod A norm of U for all A belongs to F,U belongs to V कैसे करेंगे क्या given है मैं LHS लेके RHS प्रूव कर सकते हैं RHS लेके LHS भी इसमें हम लेके चल रहे हैं LHS तो क्या लेके चल रहे हैं norm of AU इसका scale लेके चल रहे है question को prove करने के लिए इसका scale ले लिए scale का मलब इसको inner product के टू टाइम्स लिए AU, AU इसको बाहर निकाल ले हैं हां से AU, AU अगर first में से हम scalar निकालते हैं तो as it is निकल जाता है लेकिन अगर second term में से अगर हम निकालते हैं common तो conjugate की फो में बहार आता है तो U इस second term में हम common A निकाल रहे तो क्या आएगा conjugate की फो में बहार आएगा A तो था ही वाहल पहले से U, यहां से A निकालेंगे तो क्या आजाएगा A conjugate और क्या बचाएगा यहां पर A निकालने के बाद U, U अब A A मोड लेस अब हमने पढ़ा हुआ है कल भी हम पहले परस लेक्चर में भी हमने किया था जैड जैड बहार किसके इकवल होता है मोड ओफ जैड स्केयर तो यहां पर A A बार है तो किसके इकवल हो जाएगा हमारा मोड ओफ A स्केयर और U, U की नॉम को हम क्या लिख सकते हैं नॉम ओफ यू स्केयर जैसे नॉम ओफ यू स्केयर को हम क्या लिख सकते हैं पीछे भी हमने किया है U, U इसको हम ये लिख सकते हैं सकते हैं तो यू, यू को इन प्रेट को में क्या लिख लिए नोम ऊफ यू स्केयर और यही हमें अब दौनों तरफ क्या है नोम ऊफ एयू का होल श्केयर श्केयर इजी इक्वल टू मोड अफ कर नॉम उफ यू स्केयर बाई टेकिंग पॉजिटिव स्केयर रूट से मारा क्या हो जागा स्केर रूट से स्केर कैंसिल हो जाएगा और हमारा प्रूव हो गया हम लेके क्या चल रहे थे norm of AU is equal to mod A norm of U next topic है कोशी स्क्वार्स inequality very very important topic क्या होती है कोशी स्क्वार्स inequality क्योरम है let we be an inner product space then mode of UV का inner product less than equal to norm of U norm of V for all UV belongs to V exam में यह statement के थ्रूव भी पूछी जा सकती है कैसे state and poo कोशी स्क्वार्स inequality तो आपको छोरम की statement भी पता होनी चाहिए ठीक है तो भाई छोरम से भी आ सकते है तो छोरम से आपको पता होना चाहिए कि हमारे कौन से है कौन से स्टेटमेंट का है यह कोशी स्क्वार्स inequality अगर वाई नेमिंग से आगी तो भी आपको पता होना चाहिए तो हमारी ठीक क्या थी लेट वी बी एन इनर प्रोडेक्ट स्पेस देन इनर प्रोडेक्ट ओफ यूवी मोड ओफ इनर प्रोडेक्ट ओफ यूवी लेज दन एक्वल टू नॉम ओफ यू नॉम ओफ वी फॉर ओल यूवी बिलोंग्स टू वी प्रोफ करते है इसके प्रोडेक्ट करने के लिए हम कैसे लेके चलेंगे जो यू है हमने माल लिया इफ यू की वैलू अगर जीरो है यू की वैलू अगर यू जीरो है देन यू वी का क्या है इनर प्रोडेक्ट तो यू को हमने जीरो पूट किया जीरो कॉमा वी कैसे आया है जीरो देखें जीरो जीरो कॉमा वी जीरो को हम क्या लिख सकते हैं 0 इंटू 0 लिख सकते हैं 0 जैसे पीछें अभी अभी एग्जांपल किया था एक को आपने बाहर निकाल लिया था यहां से Similarly, हमने 0 को यहां से निकाल लिया 0, V और 0 के मोल्टिप्लाई में तो वहां क्या आ गया यह जी रो तो यहां से हमारे पास से 0, V का इने प्रोड़क किसके एकवल आगया 0 के and norm of u norm of u को हम कैसे लिख सकते हैं u, u अभी अभी बताया था कि norm को हम कैसे define करते हैं norm को हम कैसे करते हैं इस तरह के से भी define कर सकते हैं तो हमने norm को क्या लिखा U, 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 U को हमने क्या मान के चलें? 0, U को क्या मान है हमने? 0, 0 तो 00 का मतलब 0 का इन्हों प्रोड़क्ट क्या होता है? 0 तो अगर 0 लेके चलेंगे तो 0 के लिए हमारा नॉम क्या हो जाएगी? 0 Similarly, the inequality is valid when V is equal to 0 यह case हमने लिया है जब U 0 है V अगर V 0 तो भी वही हो जाएगा अगर V 0 लेते हैं तो हमारा क्या हो जाएगा? U, 0 यहाँ पर भी U, पहले इस पोजिशन पर 0 था अब यहाँ पर U आजाएगा, यहाँ पर 0 U का U, 0 into 0 0 आजाएगा यहाँ पर Similarly, U, 0, V, 0 भी हमारा क्या आजाएगा? क्या आजाएगा? 0 आजाएगा तो similarly, inequality हमारी V के लिए भी क्या हो जाएगी? valid तो यह तो हम case लेके चल रहे थे अगर U की value क्या है? 0 है अगर non 0 है तो दो case लेके चलेंगे हम यहाँ पर case, one क्या लेके चलेंगे U की value, 0 के लिए क्या result आ रहा है? और second case हम लेके चलेंगे U non 0 के लिए क्या है? तो U 0 के लिए तो हमारा valid हो रहा है अब हम क्या लेके चलेंगे U non 0 के लिए हमारा क्या है? तो हमने let करके चल रहे let U not equal to 0 then अगर U non 0 तो my norm भी क्या हो जाएगी? non 0 norm पिछे से पिछे का concept है non U अगर 0 के लिए है तो इसको हम क्या लिए सकते है? 0,0 0 का इनर प्रोड़क किस के लिए हैगा? 0 ठीक है? तो U क्या हो जाएगा? 0 अब हम क्या लिए के चल रहे है U अगर non 0 है तो क्या हो? देखे let हम consider करके चलेंगे एक W वेक्टर लेके चलेंगे जो किसके एकवल लेके चलेंगे आपको ध्यान रखना पड़ेगा इसमें हमें थियोरम का प्रोड़क करने के लिए एक वेक्टर लेके चलेंगे W is equal to V minus inner product of V, U U divided by norm of U square अब then अब W का inner product हमने U के साथ लिया W क्या है जो हम यहाँ पर consider करके चले थे W लिया हमने V V minus as it is यहाँ पर put कर दी value comma क्या था comma क्या था U comma U inner product अब इसको simplify कीजिए कैसे करेंगे inner product console देखे इसका inner product किसके साथ है U के साथ एक बर हमने क्या किया V U V U minus inner product V U अब U का किसके साथ एक बर V का किसके साथ हो गया U के साथ अब इसका second term का इसके साथ हो जाएगा तो V U और U U V U U comma U norm of U scare कैसे किया हमने V को एक बर U के साथ लगा दिया minus कैसे किया था V U minus as it is लिख देएपर V को किसके साथ कर लिया U के साथ minus minus V U U norm of U scare U as it is next concept में देखे V comma U minus V U अब U किसके साथ हो जाएगा U के साथ U norm of U scare अब देखे V U minus V U norm of U scare और U U पीछे का हमने किया है U U को मतलब क्या होता है norm of U scare V U minus अब देखे norm of U scare से norm of U scare cancel यह क्या बच गए है हाँ पर V V U is equal to अब यह cancel एक जैसे है क्या गए है हाँ यहाँ पर 0 तो यहाँ से हमारा हम किसकी value निकाल के लेके चल रहे थे W U का inner product किसके एकवल दिखा दिया हमने 0 के एकवल इस concept को हम इस property से भी कर सकते हैं जैसे यह पिछे property है A U का inner product U के साथ किसके एकवल होता है यह A बहर आ जाता है U अब देखे जैसे हमने यह किया था V V एक बर इसके साथ हो गई V U माइनस V U U यह अब देखे नेक्स concept में V कोमा यू माइनस अगर यह यह एक तरह से के मालिया हमने क्या है A है यह देखे A U कोमा यू A U किसके एकवल आता है A बहर आ जाता है U कोमा यू एक तरह से A यह हो गया हमारा तो यह A आ गया बहर क्या बचा U कोमा यू फिर वही V U माइनस V U नोम आफ स्केर यह प्रोपर्टी से यह कैंसिल आउट हो गया तो यहां हमने क्या प्रोपर्व कर लिया था W U का इनर प्रोड़क किसके एकवल आ गया 0 को इसको माल लिया नमबर 2 अब देखिए अब हम लेके चल रहे है नोम आफ डबलू स्केर नोम आफ डबलू को पीछे हमने किया था हम कैसे लिख सकते है डबलू कोमा डबलू का इसको डबलू कोमा डबलू लिख सकते है अच्छा जी अब यह डबलू है डबलू के बैलू हम यहाँपे कंसिडर करके चले थे V-V, V, U का इनर प्रोड़क यू नोम आफ यू स्केर यहाँपे पुट कर दी हमने अगेन कोमा डबलू और वही फिर से इनर प्रोड़क्ट मैथड से वी मल्टिप्लाई की वी डबलू माइनस वी यू वी यू यू डबलू नीचे नॉम ओफ यू स्केर वी डबलू माइनस वी यू अब यू डबलू है कल हमने किया था लास लेक्चर में प्रोड़क्स के एकवल होता है कॉम्पलेक्स कॉंजूगेट ओफ डबलू यू तो यू डबलू की जगह हमने यहाँ पिक अगर पोजिशन चेंज होई यू डबलू है डबलू यू आगे डबलू आगे आगे यू तो उपर क्या आजाएग यू डबलू का इनर प्रोड़क्स के एकवल है जीरो के यहाँ वैलू पूट कर दी जीरो ऊपर क्या है यू डबलू का इनर प्रोड़क्स के वैलू यहाँ पर पूट कर दी तो यहाँ से हमारे क्या आ गया वी कोमा डबलू का इनर प्रोड़क्स अब क्या है क्या प्रूब कर लिया हमने norm of w square is equal to क्या आ गया हमारा v, w अब देखिए v, w था v, w इसमें क्या आपको बस w की value दिहान रखर नहीं है बार-बार इसी की value हम put कर रहे हैं यह consider करके चले थे w की value हमने यहाँ put की फिर हमने w की value क्या पूट की यहाँ put की अब कौन से position यहाँ पर v, w है यहाँ पर देखिए v, w है अब हम दुबारा v, w की value वही दुबारा से put कर दी है यहाँ पर बाई फस्ट जो हम consider करके चले थे इसको numbering क्या दी थी फस्ट अब देखिए फिर से product कीजिए v काइनर product इसकी इसके साथ हो जाएगी minus, अब देखिए अब कैसे आया अदेखिए u, a, v यह property यूज होगी यहाँ पर u, a, v का inner product मैंने आभी हमने सबसे पहले चोरम की थी कि a, u, जैसे a, u था तो हमने क्या किया पहले a, निकाला अंदर क्या बचा था क्या बचा था, a, u, लेकिन second में से जब हम कॉमा निकालेंगे तो conjugate की form में बहार आएगा, यह हमने किया था, ऐसे ही यह property यूज होगी यहाँ पर, u, a, v, तो अगर second से निकालेंगे तो conjugate की form में बहार निकालेगा वह, u, v, similar ही देखें यहाँ पर, v, v, minus अब देखें यहाँ पर, यह माल लेक्ट रहे से क्या है हम इसकी product किसके साथ कर रहे हैं, इसके साथ, देखें कैसे कर रहे थे हम, इसकी product कैसे करेंगे, v, v, minus अब इसकी साथ करेंगे, अब मैंने आपको property क्या बताई थी, u, a, v, u, a, v, अम आले हमने यह क्या है हमारा जैसे, u है, इसकी साथ कर रहे हैं, अब second term के साथ product हम, u, यह है, यह क्या है a है, और यह क्या है v, तो u, a, v, तो क्या था हमारा, यह conjugate बहारा घया था a, second term से, जो a का मोड़ था, वो बहारा घया, अंदर क्या बचा, u, v, अब देखिए, इसमें a क्या हमारा यह है, तो इसका conjugate यह a है, यह भारा घया हमारा, और क्या था फिर u,v u कह है हमारा u,v और गया समझ दुबारा देखिए हमने अब किसकी प्रॉपर्टी थी हमारी क्या प्रॉपर्टी हो थी हमारी u,av second से निकालेंगे तो हमारा A mode की फोर्म में बहार आएगा और जो बचया है वो U, V बच गए, यह हैं आ जाएगा तो यह हमारा क्या है U है इसकी प्रोड़क्ट हम सेकेंड टम के साथ कर रहे है तो यह हमारा क्या V है यह क्या है V तो A का mode बहरा रहे है तो A यह है उसका mode आ गया बाकी क्या बच आ बच आ U, V, U यह बच आ यह मोड इसका बहार आ गया अब देखिए वी कोमा वी माइनस अब देखिए वी यू का बार इंटू वी यू और हमने पढ़ा हुआ है कि यह मालूमा जो कॉम्प्लेक्स नंबर की प्रोपर्टी एकर जैड बार कोई भी इन कॉम्प्लेक्स नंबर है उसका मोड लास की मल्ट रहे कि यह सेम नंबर है या नंबर उसी का मोड प्रोड़ेक्स चाह तो क्या हो जाएगा इस नंबर का स्केर बाइस प्रोपरटी यहां तो यहांसे वी वी नोम के डैफिनेशन से इसको वी कॉमा वी का लिग सकते है नॉम of V स्केर माइनस वी कॉमा यू का इनल प्रोड़क कि square, norm of u square और norm, norm की definition होती है norm always positive क्या होती है, norm negative होती है, तो positive हमारे greater than, equal to zero और norm w, norm की value क्या है यह हमारी, पीचे देखिए यह norm of w square की तो value निकाल रहे थे हम यह जो हमने अभी बेभी निकाला है norm w square की value तो निकाली है ना यह v, w है, इसकी value निकाल लिए किसके एकवल है norm of w square की तो यह क्या है इसकी value put कर दिया हमने हाँ पे यह क्या है greater than equal to zero LCM लिया LCM क्या आगा है norm of u square प्रोडेक्ट में चला गया यह as it is greater than equal to zero अब यह RHS में है इधरा के क्या हो जाएगा so LHS में RHS में जाके क्या हो जाएगा जीरो तो norm of u square स्केर माइनस यूव का इनर प्रोडेक्ट स्केर ग्रेटर दन इकल टो जीरो इन नेगेटिव है राइट में आके क्या हो गया पॉजिटिव वही दोनों तरफ स्केरिंग है तो स्केर रूट बाइट टेकिंग स्केर रूट और बहुत साइड से स्केर कैंसिल तो हमारा क्या प्रूव हो गया norm of u norm of v greater than equal to mode of u v का inner product इसको adjust कर लिया इसको आगे लिख लिया inequality किसकी तरफ है इसकी तरफ इसको इधर लिख लिया इसको इधर लिख लिया यही हमने प्रूव करना था तो स्क्रूव करना था जो हमने कर लिया सबसे पहले हमने क्या किया दो के लेके चलेंगे कि यू के वैलू के लिए हमारे यह वैलेट हो जाएगा अब नोन जिरो के लिए के लिए अब क्या क्या लेके चलें वैक्टर लेके चलें सब्सक्राइन महारे इसको हम्ने